पहाड़ सा विशाल जो गंदगी हमारे अंदर है, बताइए जरा सुख कैसे आपको मिलेगी? ऐसा लगेगा मानो आप जंगल के बीच में बने हुए कॉटेज में रह रहे हैं और सारी जो विकार है, सारी गंदगियां हैं और चेतन मन में भरी पड़ी हैं, तो वहाँ तक तो हमारी पहुँच नहीं होती पूजा पाठ की। लेकिन रियल में जो स्वच्छता होती है वो अंतःकरण की होती है।
और यहाँ पर आप देखिए फीमेल टीचर का रेजिडेंस कितना खूबसूरत है।
साफ सफाई किसे पसंद नहीं है? हर व्यक्ति साफ रखना चाहता है, स्वच्छ रहना चाहता है। आप देखे होंगे दिवाली के समय घरों में कितनी साफ सफाई होती है, लोग कपड़ों की सफाई करते हैं, घर के कोने-कोने की साफ सफाई होती है हर त्यौहार में। और डेली हर व्यक्ति अपने घर की साफ सफाई करता ही है, अपना रोज स्नान करता ही है, कपड़ों की धुलाई करता ही है। लेकिन क्या यही साफ सफाई है, यही स्वच्छता है? एक तरह से ये बाहरी स्वच्छता है, बाहरी साफ सफाई है, लेकिन ये रियल सफाई नहीं है, रियल क्लींसिंग नहीं है। दोस्तों, रियल क्लींसिंग के बारे में आज हम बात करेंगे। नमस्कार, आपके अपने YouTube channel Bharat Darshan blog पर आपका स्वागत है। अभी हम लखनऊ में हैं, Lucknow vipasana सेंटर धम्म लखना। दस दिन का कोर्स अभी हमारा पूरा हो गया है। साल में एक या दो कोर्स हम कर ही लेते हैं। तो क्या उद्देश्य होता है विपश्यना करने का, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। दोस्तों, अभी हमने आपसे जिक्र किया साफ सफाई का, स्वच्छता का, कि हर व्यक्ति स्वच्छता में विश्वास करता है, लेकिन रियल में जो स्वच्छता होती है वो अंतःकरण की होती है, अंतर की होती है। बाहर हम साफ सफाई कर लेते हैं, बाहर क्योंकि आंखों से दिखाई पड़ रहा है कि यहाँ पर गंदगी है, लगता है कि कपड़ा गंदा है उसे धुल लिया, लगता है कि यहाँ पर गंदगी है, यहाँ पर कूड़ा करकट है, तो चूंकि दिखाई पड़ रहा है तो लगता है कि गंदगी है, उसे सफाई हो जाती है, तो हमको लगता है कि सफाई हो गई है। लेकिन जो अंदर की गंदगी है वो दिखाई नहीं पड़ती है। लेकिन आपको विश्वास नहीं होगा कि अंदर से जन्म के बाद से कभी सफाई हुई ही नहीं, पता नहीं कितने जन्मों से। अगर कितने जन्मों की बात ना किया जाए तो इस जन्म में भी इतनी गंदगियां, इतना विकार हमने इकट्ठा किए हैं, कभी राग के, कभी द्वेष के, कभी अहंकार के, मैं मैं मेरा मेरा, कभी मोह के, कभी मूढ़ता के, कभी क्रोध के, कभी द्वेष के, कभी कपट के, कभी ईर्ष्या के। इतने विकार हैं, इतने बुराइयां हैं कि अगर उनको मिला लिया जाए तो दुनिया के पहाड़ के बराबर उससे भी ऊंचा हो सकता है हमारा विकार, हमारी गंदगी, हमारे अंतर की गंदगी। तो जितनी भी नदियां हैं दुनिया भर की, समुद्र है, सबसे ज़्यादा गंदगियां हमारे चित्त में हैं, हमारे मन में हैं।
चूंकि दिखाई नहीं देती है तो हमें लगता है कि हम तो सबसे अच्छे इंसान हैं। और बुराई किसकी दिखाई पड़ती है? सामने वाले की, कि सामने वाला गलत है, देखो तो उसकी वजह से हमें प्रॉब्लम हुआ, उसने मुझे ये किया तो हमने उसको वो किया, हमने रिएक्ट करते हैं। घर घर में लड़ाई होती है तो हमें लगता है कि दूसरा कोई दोषी है, हम बिल्कुल ठीक हैं, क्योंकि हमारी जो बुराई है, हमारे जो विकार हैं, हमारा जो क्रोध है वो वाजिब लगता है। अरे मैं तो क्रोध किया, ये तो बिल्कुल गलत किया तो क्रोध किया, मेरा है तो मैं अहंकार करता हूँ, मैंने इतना पैसा कमाया है तो मैं अहंकार करता हूँ, वासना है मजा लेता हूँ। तो ये जो विकार हैं इससे दूर करना है। और एक चीज़ आपको बता दें कि आदमी सुख तो चाहता है, आनंद तो चाहता है, दुनिया में आनंद किसे नहीं चाहिए, सुख किसे नहीं चाहिए, लेकिन विकारों के रहते हुए अंदर मैल है, पहाड़ सा विशाल जो गंदगी हमारे अंदर है, बताइए जरा सुख कैसे आपको मिलेगी, आपको शांति कैसे मिलेगी? आप सोचते हैं कि हम पैसा बना लेंगे, खूब पैसा कमा लेंगे, करोड़ों रुपया कमा लेंगे, शांति मिल जाएगी, आनंद मिल जाएगा, बड़ा सा बंगला बना लेंगे इस शहर में उस शहर में, एक गाड़ी खरीद लेंगे, दो गाड़ी खरीद लेंगे, पांच गाड़ी खरीद लेंगे, शादी हो जाएगी, नेता बन जाएंगे, विधायक मुख्यमंत्री बन जाएंगे, डीएम बन जाएंगे, तो हमें शांति मिल जाएगी। अरे क्या पागलपन है, क्या बेवकूफ़ी है, उसे शांति मिलती है? अरे भाई अपने अंदर गंदगी है, बहुत ज़्यादा गंदगी है, उसे निकालना है, उसको निकाल के बाहर फेंकना होगा। और जितना जितना आप अंदर की गंदगी निकालेंगे, अंदर के विकारों को दूर करेंगे, उतना उतना आपकी साफ सफाई होगी, आपका चित्त प्रसन्न होगा, आपको शांति आएगी, उतना उतना अच्छाई आपके अंदर आएगी। आपका जो वासना है वो प्रेम में बदलेगा, करुणा में बदलेगा। आपका जो क्रोध है वो वात्सल्य में बदलने लगेगा। आपका जो द्वेष है, दुर्भाव है, वो सद्भाव में बदलने लगेगा। तो हर जो आपका विकार है वो अच्छाई में बदलने लगेगा। तो वो कैसे बदलेगा? सबसे बड़ा प्रश्न ये है कि ये विकार निकलेंगे कैसे? विकार आप कहेंगे कि आपने तो बता दिया कि मन में इतना बुराई है, इतना विकार है, कभी आपने देखा नहीं बचपन से, पता नहीं कई जन्मों से, वो समुद्र सा पहाड़ जैसा विकार है, वो निकलेगा कैसे? हम करते तो हैं, पूजा पाठ करते हैं, रोज अगरबत्ती दिखाते हैं भगवान को, भगवान निकालेंगे ना। सत्संग में जाते हैं, भगवत कथाओं में जाते हैं, उन बाबा से दीक्षा लिए हैं तो बाबा निकालेंगे ना। जो भगवत कथा में जो गुरु जी हैं वो निकालेंगे ना। कोई आपका विकार नहीं निकाल सकता, ये ध्यान रखिएगा। आपने वो गंदगी इकट्ठी की है, आपने वो मैल इकट्ठा किया, आपको खुद निकालना पड़ेगा। कैसे निकलेगा? भगवत कथाओं में आप जाते हैं या फिर पूजा करते हैं या फिर सत्संग में जाते हैं, तो अपर लेयर ऑफ माइंड है हमारा कॉन्शियस माइंड, वहीं शुद्ध होता है।
विकार अंदर है, इसको चीज को समझाते हैं आपको। आपने समुद्र में आइसबर्ग देखा होगा, एक पहाड़ होता है आइसबर्ग, चट्टान, उसमें जो ऊपर तैरता है वो फ्लोटिंग जो माउंटेन होता है वो मात्र दस परसेंट होता है। लेकिन आपको विश्वास नहीं होगा कि नाइन्टी परसेंट जो पार्ट है उस फ्लोटिंग माउंटेन का, रॉक का, वो नाइन्टी परसेंट नीचे समुद्र के नीचे होता है, वो दिखाई नहीं पड़ता। तो लगता है कि टेन परसेंट ही वास्तविक है, लेकिन जो नाइन्टी परसेंट पार्ट है वो रॉक का, वो माउंटेन का, वही असल है, वही हमारा मन है, जिसे आप मन कहते हैं। आप मन जिसमें आप व्यवहार करते हैं, बातचीत करते हैं, अनुभव करते हैं, उसको कॉन्शियस माइंड बोलते हैं। समझ रहे हैं आप, इसको कॉन्शियस माइंड बोलते हैं, चेतन मन बोलते हैं। लेकिन हमारा जो मेन नाइन्टी परसेंट पार्ट है, थोड़ा सा सबकॉन्शियस माइंड और चेतन मन को छोड़ दिया जाए तो नाइन्टी परसेंट जो पार्ट है हमारा अवचेतन मन है। और सारी जो विकार है, सारी गंदगियां हैं और चेतन मन में भरी पड़ी हैं। तो वहाँ तक तो हमारी पहुँच नहीं होती पूजा पाठ की, सत्संग की, भगवत कथा हम करते हैं, सुनते हैं, उसकी पहुँच वहाँ पर नहीं होती है। तो वो कैसे निकलेगी? उसके लिए आपको ध्यान करना पड़ेगा, उसके लिए आपको विपश्यना करना पड़ेगा। और इसी चीज़ को भगवान बुद्ध ने इन्हीं विकारों से मुक्ति के लिए छः साल तक तप किया था कि कैसे मनुष्य को सर्वथा दुखों से मुक्ति मिल जाए, पूर्ण पूर्ण रूप से चित्त शांत हो जाए, शुद्ध हो जाए। यानी कि जहां पर सांप निकला, बिल में से सर निकाला, वहीं तब उसको जाकर के दबोच दिया, उसको मार दिया। तो उसी तरह विकार जहां पर उत्पन्न होता है वहां तक लोगों की पहुंच नहीं होती है। तो विपश्यना के जरिए, ध्यान के जरिए हम वहां पर पहुंच करके विकार का समूल नाश कर देते हैं। और धीरे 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 करते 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 एक समय ऐसा आएगा कि लेयर्स आफ्टर लेयर्स जो विकारों की चट्टानी है, क्रोध की, लालच की, वासना की, कपट की, द्वेष दुर्भाव की, वो पिघलने लगती है और शरीर के लेयर लेवल पर आपको वो चीज़ें दिखाई पड़ेंगी। कहीं भारीपन होगा, कहीं ठोस मालूम होगा, कहीं गर्मी होगी, बेचैनी होगी, वो शरीर के लेवल पर परिवर्तन होता है। लेकिन वहाँ पर आपको एक साक्षी भाव से देखना है, समता भाव से देखना है, दृष्टा भाव से देखना है, वर्तमान में रहना है, न पास्ट में न फ्यूचर में। तो ऐसा करते करते एक दिन ऐसा आएगा कि आप पूरी तरह से निर्मल हो जाएंगे, आपका मन प्योर हो जाएगा, चित्त निर्मल हो जाएगा, आप संत बन जाएंगे, आप निर्वाण को उपलब्ध होंगे, जन्म जन्मांतर के बंधनों से आप मुक्त हो जाएंगे। जन्म जन्मांतर के बंधनों से न मुक्त न मुक्त होएं, कम से कम विकारों से तो मुक्ति मिलेगी। मन दृष्टा भाव में तो रहने लगेगा, मन समता भाव में तो रहने लगेगा। सबसे बड़ी बात है समता की, समता पुष्ट हो जाएगी। और ये विपश्यना का सबसे बड़ा फायदा है कि विकारों से मुक्ति मिलती है और मन समता भाव में बैलेंस ऑफ माइंड एस्टेब्लिश होता है। और चूंकि ये बातें हम आपको कह रहे हैं इसलिए कि दो हज़ार चौदह से हम विपश्यना रेगुलर कर रहे हैं, हमने सात कोर्स किया है, सातवां कोर्स था हमारा, सात सेवा किया है, एक सती पठान किया है, टोटल पंद्रह कोर्स हो गए हैं। तो बहुत सारे एक्सपीरियंसेज हमको हुए हैं, उस आधार पर हम आपको बता रहे हैं। हमारा लाइफ बदला है, हमारे अंदर हम बोल नहीं पाते थे, एक शब्द नहीं बोल पाते थे, आपके सामने इतना बोलने की हिम्मत कभी नहीं थी। आज ब्लॉग पर हमारे लाखों करोड़ों लोग देखने वाले हैं, हमारे चाहने वाले हैं, न्यूज़ रिपोर्टिंग भी करते हैं, तो आ, हम बोल पा रहे हैं, सबसे बड़ी बात। दूसरी बात कि हमारे जो मन के विकार हैं, हमको बहुत आ, परेशान करते थे, क्रोध था, ब्रह्मचर्य का जीवन हमको जीना था, तो ब्रह्मचर्य को हमने पूरी तरह से साध लिया है, कंप्लीटली क्रोध पर विजय प्राप्त की है। और समता में रहने का हमेशा प्रयास करते हैं कि मन हमारा जो माइंड है हमेशा बैलेंस स्टेट में रहे। और सबसे बड़ी बात कि जो स्पिरिचुअल मार्ग है, हमारे आध्यात्मिक जो मार्ग है, उस पर हम निरंतर आगे बढ़ रहे हैं। तो मेरे जीवन में अगर परिवर्तन हो सकता है एक सामान्य आदमी, एक नॉर्मल आदमी के, तो आपके जीवन में क्यों नहीं हो सक-, हो सकता? आपने लाख गलतियां की होंगी, पाप किए होंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप मन बना लीजिए कि नहीं, हमको अब ध्यान के मार्ग पर चलना है, हमको विपश्यना के मार्ग पर चलना है, डेफिनेटली आपके जीवन में बदलाव होगा।
Lucknow vipasana सेंटर का सुंदर परिसर आप देख रहे हैं और यहाँ पर बने हुए कॉटेज, ऐसा लगेगा मानो आप जंगल के बीच में बने हुए कॉटेज में रह रहे हैं। पक्षियों के चर्पिंग या मोर की आवाज़ आपको सुनने को मिलेगी। और यहाँ रूम कैसा होता है खोलकर आपको दिखा देते हैं कमरा। दो लोग इस कमरे में रह सकते हैं। अटैच्ड इसमें लेटरिन बाथरूम है।
और अब हम Lucknow vipasana सेंटर में फीमेल एरिया दिखाते हैं, जहां पर महिलाएं विपश्यना करने के लिए आती हैं, उनके लिए रेजिडेंशियल एरिया है। आप देख रहे हैं कमरे बने हुए हैं महिलाओं के लिए। कितना सुंदर परिसर है, हृदय गदगद हो गया देख करके। फीमेल एरिया के दूसरा ब्लॉक आप देख रहे हैं। कमरा के अंदर आपको दिखाते हैं। यहाँ पर सिंगल ऑक्यूपेंसी है। और देखिए टॉयलेट कितना सुंदर है। ये है विपश्यना सेंटर की फैसिलिटी।
माहौल की तरफ चलते हैं।
और यहाँ पर पाथवे पर आप जब वॉक करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि आप जंगल में घूम रहे हैं।
खाली समय
और यहाँ महिला रेजिडेंस से होते हुए महिलाएं धम्मा हॉल में प्रवेश करती हैं।
यहाँ ये फीमेल का ये दिखा दिया इधर महिला।
और यहाँ पर आप देखिए फीमेल टीचर का रेजिडेंस कितना खूबसूरत है।
विपश्यना सेंटर में जो मेडिटेशन करने के लिए आते हैं तो धम्मा हॉल के अतिरिक्त शून्यागार क्या होता है?
इसमें इसमें अकेले सिंगल आदमी एक सेल में बैठकर ध्यान करता है, एकांत में ध्यान करता है, वहाँ सामूहिक ध्यान होता है।
पैगोडा
यहाँ एकांत में अकेला आदमी एक सेल में बैठ कर ध्यान करता है। आइए देख,
ये सबको मिलता है, नए पुराने सबको?
पहले पुरानों को मिलता है, फिर बाद में नयों को भी दिया जाता है।
अच्छा चलिए, अभी हम आपको पैगोडा लेकर के चल रहे हैं Lucknow vipasana.
इस तरह इसमें एक सिंगल महिला बैठ कर ध्यान करती है,
ये महिलाओं का आप पैगोडा देख रहे हैं।
एक अकेली महिला बैठ के एक एक कमरे में ध्यान करती है। इसमें सब में चार रेजिडेंस है। ये
और ये आप देखिए टीचर रेजिडेंस मेल। और ये देखिए धम्मा हॉल का एंट्रेंस जो है पुरुषों के लिए, यहाँ से धम्मा हॉल में पुरुष एंटर करते हैं।
सामूहिक साधना यहाँ कराई जाती है।
अच्छा।
इन दिशा निर्देश दिए जाते हैं कि अगले दिन काम कैसे करना है।
अच्छा, पूरे दिन मेडिटेशन दस दिनों तक यहीं पर होता है।
हाँ।
तो यहीं पर इंस्ट्रक्शंस वगैरह होते हैं, मेडिटेशन यहीं पर होता है। और बाकायदे आप देख रहे हैं गद्दी लगा हुआ है हर मेडिटेटर्स के लिए, एक अलग गद्दा होता है जहाँ पर बैठ करके लोग ध्यान करते हैं। तो क्या कहना चाहेंगे धम्मा हॉल के बारे में?
धम्म एक स्थान है, धर्म का एक अभ्यास यहाँ किया जाता है। अपने मन को कैसे एकाग्र करें, कैसे निर्मल करें, concentration of mind and purification of mind इस साधना का लक्ष्य है।
हम्म।
तो यहाँ इसी को कैसे कंसंट्रेशन करें, कैसे प्योरीफाई करें, अपने अंदर विधि प्रज्ञा किस तरह जगाएं, ये चीज़ें यहाँ सिखाई जाती हैं और उसी का यहाँ अभ्यास कराया जाता है।
हम्म। हम्म। तो अभी हमने आपको देखा यहाँ पर विपश्यना सेंटर में, विपश्यना सेंटर में जितने फीमेल रेजिडेंस है, मेल रेजिडेंस है, पैगोडा है, यहाँ का धम्मा हॉल है। तो Lucknow vipasana सेंटर का हर चीज़ आपको दिखाया। और यहाँ पर महीने में दो कोर्स होता है, चार से पंद्रह और उन्नीस से तीस। मेल भी फीमेल भी दोनों पर यहाँ आ सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। अपने मन के चिंता, मन के अवसाद से मुक्त होने के लिए, मन को एकाग्र करने के लिए, मन को सजग बनाने के लिए, मन के विकारों से मुक्ति के लिए यहाँ पर आपको विपश्यना के लिए आना ही चाहिए। बस कंडीशन दो है कि आपको शील का पालन करना है और दूसरा मौन का पालन करना। तो फाइनली दस दिन का विपश्यना कोर्स पूरा करने के बाद लखनऊ से हम वापस जा रहे हैं दूसरे डेस्टिनेशन की तरफ। आप कमेंट जरूर कीजिएगा कि विपश्यना सेंटर की हमारी यात्रा, विपश्यना सेंटर का हमारा साधना का एक्सपीरियंस आपको कैसा लगा।